Hello guys, welcome to Apna College. तो आज हम पढ़ने वाले हैं Rabin Karp algorithm के बारे में। तो Rabin Karp algorithm string hashing पे बेस्ड है, तो आप पहले वो देख लेना, ये मैंने लास्ट वीडियो में कवर किया था, उसके बाद ये देखना। तो अगर हमें क्वेश्चन गिवन हो कि हमें स्ट्रिंग एस की अकरेंसेस बतानी है स्ट्रिंग टी में, यानी कि स्ट्रिंग एस कहाँ कहाँ अकर हो रही है, तो हमें वो इंडाइसेस बताने हैं। तो हमने जो इसका ब्रूट फोर्स अप्रोच देखा था उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी थी S into T. Rabin Karp algorithm की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है एस प्लस टी, यानी कि बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज कर देता है ये। तो अब हम देखते हैं ये कैसे करता है। हम पहले एक एग्जांपल ले लेते हैं, string S equal to N A and string T equal to Apna College N A. तो अब इसका आउटपुट क्या होगा, found at index two and found at index twelve, यानी क्योंकि एन ए इंडेक्स टू पे अकर हो रहा है एंड इंडेक्स ट्वेल्व पे अकर हो रहा है। तो हमने स्ट्रिंग हैशिंग की वीडियो में एक फॉर्मूला पढ़ा था कि हमें अगर हैश चाहिए आई टू जे का, तो हम क्या करेंगे, hash of zero to J minus hash of zero to I minus one, and इसको हम डिवाइड कर देंगे P to the power I से। अब इस केस में हम स्ट्रिंग एस की अकरेंसेस ढूंढ रहे हैं, यानी कि स्ट्रिंग एस का हैश ढूंढ रहे होंगे। तो J minus I plus one equal to S आ जाता है हमारे पास निकल के, क्योंकि जो हैश हम कैलकुलेट कर रहे होंगे वो एस साइज का ही होगा। एंड हमने hash of I to J निकाल लिया, अगर वो हैश ऑफ एस के इक्वल आया तो इसका मतलब हमने अकरेंस फाइंड कर लिया इंडेक्स आई पे, and P to the power I into hash of S equal होना चाहिए hash of zero to J minus hash of zero to I minus one. तो अब इसका कोड देखते हैं ज़रा। तो यहाँ पे मैंने कोड लिखा हुआ है, तो अब हम इसका कोड देखते हैं। तो string S equal to N A और स्ट्रिंग टी यहाँ पे हमने इनपुट ले लिया है। तो सबसे पहले तो हम पी की पावर्स कैलकुलेट कर लेते हैं। तो ये हमने पावर्स प्री कैलकुलेट कर लेते हैं हम। ये हमने वेक्टर बनाया। अब स्ट्रिंग टी के हैश स्टोर करने के लिए एक वेक्टर बना लेते हैं टी प्लस वन साइज का। तो H of I plus one will be equal to H of I plus T of I minus A plus one into the power of I. और मॉड भी लेना होगा यहाँ पे हमें, तो मॉड भी ले लेते हैं। तो अभी पावर्स के लिए हम यहाँ पे पहले एक लूप लगा लेते हैं। पावर ऑफ ज़ीरो होती है हमारे पास वन, एंड हमें इसके बाद पावर ऑफ वन से करना है। हर स्टेप में मॉड लगाना मत भूलेगा, अगर मॉड नहीं लगाएंगे तो इंटीजर ओवरफ्लो हो जाएगा। अब हम अब हम स्ट्रिंग एस का हैश निकाल लेते हैं। ये भी उसी तरीके से निकालेंगे जैसे अभी स्ट्रिंग टी से निकाला है, मॉड एम।
तो यहाँ पे हम i plus s minus one will be less than equal to t. ये क्यों आया है? क्योंकि हम यहाँ पे जब हैश कैलकुलेट कर रहे होंगे तो करंट हैश हमारे पास क्या होगा? Current hash would be h of i plus s minus h of i. तो हम इन, तो हम इंडेक्स से आउट ऑफ बाउंड ना चले जाएं, इसलिए हम यहाँ पे i plus s minus one should be less than t. And also जो लास्ट के अकरेंसेज होंगी तो आपको लास्ट से एस स्पेस तो छोड़नी ही पड़ेगी ना। अगर स्ट्रिंग एस फाइव साइज की है तो आप लास्ट इंडेक्स नहीं चेक कर रहे होगे कि लास्ट इंडेक्स पर अकर तो नहीं हो रही है, आपको लास्ट से फाइव स्पेसेस छोड़नी पड़ेगी, उसके बाद ही तो आप चेक करोगे ना। एंड यहाँ पे हम मॉड ऑपरेशन यूज़ करते हैं तो i plus s h of i से छोटा हो सकता है क्योंकि मॉडुलस ऑपरेटर हो रहा है। तो जब मॉडुलस ऑपरेशन हुआ तो ये वाली जो टर्म है वो नेगेटिव भी आ सकती है। उस नेगेटिव को ओवरकम करने के लिए हम क्या करेंगे, प्लस एम एंड उसके बाद मॉड लेंगे दोबारा, इससे ये चीज़ नेगेटिव नहीं आएगी कभी भी। तो अब जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था कि this should be equal to hash of s into power of i, and एक बार फिर मॉड लगाना है यहाँ पे। मॉड लगाना हमेशा हमें याद रखना है, अगर मॉड नहीं लगाएंगे तो गलत हो जाएगा। अब हम इसे रन करके देखते हैं। ओके, सो हमने, अच्छा तो ये पावर था और तो कोई एरर नहीं है। अब कंपाइल हो चुका है ये। हाँ, तो अब जैसे कि हमने देखा found at index two and found at index twelve, तो यही दो इंडेक्सेस थे जहाँ पे एन ए अकर हो रहा था। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो एंड आपको Rabin Karp algorithm अच्छे से समझ आ गया हो। एंड हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।